नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam का प्रयोग, rti का प्रयोग हमें क्यों करना चाहिए। यह अधिकार हमें मौलिक अधिकार के रूप में प्राप्त है, इसलिए एक आम जनता suchna ka adhikar का प्रयोग कर भ्रष्टाचार को भी उजागर कर सकता है तथा सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना योजना के बारे में जो राशि निर्गत हुई है उस पर क्या खर्च हुआ है या उस खर्च का लोक सेवक द्वारा किस प्रकार उपयोग किया गया है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे के ग्रुप में, चाहे फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप हो, शेयर अवश्य करें, जिससे हर भारतीय को अपने अधिकार की जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। suchna ka adhikar adhiniyam अपने आप में एक नागरिकों के लिए खास हथियार के रूप में प्रयोग किया जाता है, इसलिए हम सभी भारतीय को अपने अपने क्षेत्र में suchna ka adhikar का प्रयोग कर अपने कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तथा हम आम जनता के टैक्स से ही सरकार चलती है और उसी पैसे से लोक सेवक को भी वेतन दिया जाता है। लेकिन हमारे बिहार और अनेक राज्यों में, भारत के अनेक राज्यों में भ्रष्टाचार इतना अधिक तेज़ी से बढ़ गया है कि कोई भी काम बिना पैसे का जल्दी नहीं किया जा सकता, किया जाता है। यदि उसमें कुछ गड़बड़ी है या जो सेवा हमें सीमित समय में मिलना चाहिए नहीं मिल पा रहा है, तो इसके लिए हमें rti लगाकर कार्यालय के लोक सूचना पदाधिकारी को अवश्य पूछना चाहिए, जिससे भ्रष्टाचार में कमी आए। क्योंकि हम जब तक एक दूसरे का सहयोग ना कर अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ेंगे तब तक हमारे देश में भ्रष्टाचार में कमी नहीं आ जा आ सकती है। इसलिए भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का उपयोग अवश्य करें। हम सभी एकजुट होकर अपने अपने क्षेत्र में यदि जागरूक होकर तन मन धन से इसका प्रयोग करेंगे तो आशा है एक दिन भारत को सोने की चिड़िया कहे जाने वाला भारत फिर पुनः सोने की चिड़िया बन सकता है। इस भारत को तो विदेशियों ने पहले लूटा, लेकिन आज़ादी के बाद तो इस देश के नेता और पदाधिकारी इस देश को लूट रहे हैं, जिससे जो है अनेक आप लोग भी सुने होंगे कि किस किस प्रकार के घोटाला हुआ करते हैं। लाखों अरबों करबों का घोटाला हो जाता है, लेकिन जो है हम आम जनता के पैसे से वो लोग अपने जीवन में ना जाने क्या क्या करते हैं। आप लोग सुने ही होंगे, बराबर अखबार में, समाचार पत्र में समाचार निकलते रहता है। इसलिए भ्रष्टाचार के खिलाफ हमें अवश्य एकजुट होकर लड़ना चाहिए और आरटीआई का प्रयोग अवश्य करना चाहिए, जिससे हम आम जनता का पैसे जो टैक्स के रूप में देते हैं उसको सरकार किस प्रकार खर्च किया करती है।